चलो। जय हिंद दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा मेरे पास कमेंट आ रहे थे सुबह से कि सर क्या आर्मी में ऑनलाइन परीक्षा होगी या ऑफलाइन होगी या पहले फिजिकल होगा या रिटन होगा। तो मैं बात करने वाला हूं क्योंकि ज्वाइंट इंडियन आर्मी की वेबसाइट पे आ चुका है नोटिफिकेशन और सबसे पहले होने वाला है आपका पेपर, जिसकी डेट ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गई है और 10 फरवरी, आप देख रहे होंगे 10 फरवरी 2023 को आपका नोटिफिकेशन रिलीज हो जाएगा और आपके ऑनलाइन फॉर्म की डेट आ जाएगी कि कब से आपका ऑनलाइन चालू होना है। आप देख रहे हैं window for applying for candidate 10 फरवरी से लेके 11 मार्च 2023 तक आपका ऑनलाइन होगा। क्योंकि पहले क्या होता था, आप जानते हैं कि आर्मी में रैली भर्ती में सबसे पहले आपका फिजिकल कराया जाता था, फिजिकल के बाद आपका मेडिकल होता था और मेडिकल के बाद तब कहीं जाके आपका रिटन टेस्ट होता था। लेकिन बहुत बड़ा चेंजमेंट हो गया है, इन ज्वाइन इंडियन आर्मी की साइट पर डाल दिया गया है कि जो पेपर थे, आपने देखा होगा ऑनलाइन संयुक्त लिखित परीक्षा के लिए सभी ट्रेंड पेपर का मॉडल सेना की जो वेबसाइट पे जानकारी है ज्वाइन इंडियन आर्मी पे डाल दी गई है। तो इसलिए ऐसा माना जा रहा है 100% में 99% माना जा रहा है कि अब आर्मी जो कराएगी वो पहले पेपर कराएगी और पेपर कराने के बाद ही आपका फिजिकल कराएगी। तो आइए पूरी जानकारी है हम आपको दे रहे हैं कि किस तरह से क्या होना है। आप देख रहे हैं कंडक्ट ऑफ ऑनलाइन सीईई जो कॉमन एंट्रेंस एग्जाम की जो डेट है वो 12 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल 2023 तक होगा। अर्थात 12 अप्रैल को आपके पेपर शुरू होंगे और जो कि 25 अप्रैल 2023 तक चलेंगे। इसके बाद result of online common entrance exam, जो आपका एग्जाम का रिजल्ट होगा वो आपका 20 मई 2023 को आ जाएगा। जब आपका रिजल्ट आ जाएगा इसके बाद conduct of first set of rally, जो पहले जो भर्ती होनी है इसको दो चरणों में कराया जाएगा क्योंकि एक चरण में कराना पाना बहुत मुश्किल है। तो जो रैली भर्ती होगी वो दो टोटल आपके दो सेट पे होगी। पहली रैली भर्ती होगी 1 जून से लेके 15 सितंबर 2023 तक। 1 जून से 15 सितंबर 2023 तक उन बच्चों को फिजिकल कराया जाएगा जो रिटन टेस्ट में पास होंगे। अगर आप रिटन टेस्ट में फेल हो जाते हैं तो आपको फिजिकल करने का मौका नहीं मिलेगा। इसके बाद जो सेकेंड रैली आपकी स्टार्ट होगी वो होगा 16 इधर। इसके बाद क्या होगा कि डॉक्यूमेंटेशन होगा आपका, जो डॉक्यूमेंटेशन होगा वो टोटल 16 सितंबर से लेके अक्टूबर के फर्स्ट वीक थर्ड वीक तक होगा। 16 सितंबर टिल थर्ड स्टार्ट होगा वीक ऑफ और अक्टूबर 2023 तक चलेगा। इसके बाद डिस्पैच जो है, जो डिस्पैच आपका किया जाएगा वो जो डेट है आपकी 22 अक्टूबर से लेके 30 अक्टूबर, इस बीच में आपको डिस्पैच कर दिया जाएगा। और जो आपका फर्स्ट बैच है जो कि ट्रेनिंग पे जाएगा वो 1 नवंबर 2023 को पहुंच जाएगा। इसके बाद conduct of rallies for second batch, जो सेकेंड बैच होगा वो आपका नवंबर 2023 से लेके फरवरी 2024 के बीच में रहेगा। इसका जो डॉक्यूमेंटेशन होगा वो होगा मार्च टू एंड अप्रैल, अर्थात मार्च में शुरू होगा और एंड अप्रैल तक आपका पूरा पूरा डॉक्यूमेंटेशन पूरा कंडक्ट हो जाएगा। इसका जो डिस्पैच का प्रोग्राम है वो 22 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल 2024 तक होगा। जो सेकेंड बैच की जो ट्रेनिंग रिक्रूट स्टार्ट होगा वो 1 मई 2024 को स्टार्ट होगा। तो आप देख रहे हैं बहुत बड़ा चेंजमेंट किया है आर्मी ने और कर दिया है सबसे पहले पेपर हमें। लेकिन लग, मुझे लग रहा था कि शायद ऐसा ना हो क्योंकि इतने सारे बच्चों को पेपर करा पाना कैसे होगा। और दूसरी चीज, ये जो पेपर होगा आपका ऑनलाइन कराया जाएगा, ऑफलाइन नहीं कराया जाएगा। आप सोचें कि इतने बच्चों को पेपर ऑफलाइन हो जाएगा, नहीं, अब वो भी चेंजमेंट होगा और आपका जो पेपर कराया जाएगा वो आपका ऑनलाइन होगा। तो इस वजह से आप अपनी फिजिकल के साथ साथ रिटर्न की प्रैक्टिस स्टार्ट कर दें, क्योंकि गांव में बच्चा क्या करता था, वो सोचता था अभी तो दौड़ते रहो, जब सब भर्ती आएगी तो पढ़ लेंगे, एक महीने में नॉर्मल पेपर होता है, हो जाता है। लेकिन इस बार से स्तर आपका बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, फिजिकल के साथ साथ आपको रिटर्न पे भी ध्यान देना है। जब आपका रिटर्न पास होगा तभी आप फिजिकल क्वालिफाई कर पाएंगे। तो बिल्कुल बेफिक्र रहिए, जैसा बताया गया है मात्र 10 से 12 दिन बचे हुए हैं। आज 29 तारीख हो चुकी है। 10 फरवरी को आपका upload uploading for rally notification, जो आपका नोटिफिकेशन है वो 10 फरवरी को आपकी online website join Indian army पे आ जाएगा। तो बिल्कुल आप तैयार हो जाइए और 100% सफलता पाने के लिए, क्योंकि Kanpur Defence Physical Academy आपको देगी 5 घंटे का रिटर्न और रिटर्न के साथ साथ 2.5 घंटे फिजिकल सुबह और 2 घंटे शाम। कोई फीस नहीं होगी रिटर्न की, हमारे यहाँ बिल्कुल फ्री रहेगा, एक भी पैसा आपका नहीं लिया जाएगा, बिल्कुल फ्री में आपको रिटर्न की तैयारी कराई जाएगी। तो बिल्कुल आप तैयार रहिए लड़ने के लिए, और अगर अग्निवीर आर्मी का सपना रखते हैं तो 100% तैयार हो जाइए। जय हिंद।